Binomial theorem से ये क्वेश्चन ये आया था JEE Mains 2024 fourth of April, single correct option वाला क्वेश्चन था। इसमें निकालना था coefficient of x to the power seven और इसका एक्सपेंशन था। बिल्कुल क्लियरली पहले स्टेप में ही देखने से मालूम पड़ता है कि यहाँ पे हम दो बाइनोमियल एक्सपांशंस क्रिएट कर पाएंगे। देखिए जैसे ही आप लिखोगे तो आप इसमें वन माइनस एक्स तो ठीक है और माइनस एक्स स्क्वायर यहाँ से कॉमन निकालोगे तो आपको मिलेगा वन माइनस एक्स, ये भी मिलेगा और इस पर होल्स पावर सिक्स लगी हुई है, ठीक है। तो आप internally one minus x common ले लोगे और यहाँ से बचेगा वन माइनस एक्स, अगर कॉमन लिया, यहाँ से वन माइनस एक्स कॉमन लिया इसमें से, तो वन माइनस एक्स स्क्वायर ही बनने वाला है और दोनों पे पावर पावर सिक्स है, ठीक है। तो अलग अलग दोनों पे पावर लगा दीजिए। अब आपके लिए दो बाइनोमियल एक्सपांशंस हो जाएंगे, वन माइनस एक्स की पावर सिक्स का और वन माइनस एक्स स्क्वायर की पावर सिक्स का। उसमें क्या करना है, x to the power seven का कॉफिशिएंट निकालना है, दोनों की आप जनरल टर्म्स लिखोगे, ठीक है ना। तो जनरल टर्म में क्या इसकी लिखेंगे एन सी आर, ठीक है ना। तो जनरल टर्म हम लिख देते हैं और जनरल टर्म भी प्रोडक्ट होगी और अल्टीमेटली वहां से हमें वो चीज़ निकालनी है जिसमें x की पावर सेवन आ रहा हो। तो एक्चुअल पूरे एक्सपेंशन का हमें क्या करना है, कॉफिशिएंट निकालना है किसका, x to the power seven का। जिन जिन टर्म्स में x की पावर सेवन आ रही होंगी उनको एक साइड इकट्ठी कर लेंगे और उनको ऐड कर लेंगे, ठीक है ना, ये काम करना है। तो यहाँ पे जनरल टर्म इसकी लिखी जाएगी six C R N C R और माइनस एक्स की पावर are लिख दूंगा। ये वाली जनरल टर्म प्रोडक्ट होगी इससे, this is six C R, six C R और माइनस एक्स स्क्वायर की पावर are से भी, ये भी आर ही होगी, ठीक है। दोनों की जनरल टर्म मैंने जनरल टर्म भी प्रोडक्ट में ही लिख दी। लेकिन अब बात आती है कि दोनों में आर को हम क्या क्या रखेंगे जिससे कि x की पावर सेवन जनरेट हो रहा हो, ठीक है ना। और x की पावर सेवन जहां पे भी बन रहा होगा वो सारे इकट्ठे कर लेंगे, उनको ऐड या सब्ट्रैक्ट हो रहे होंगे तो सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, ओवरऑल उनको कंपाइल करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप एक चीज़ देखिए कि अगर मैं इस पे सेवन पावर एक ऑड पावर है, सेवन पावर एक ऑड पावर है, तो वो जनरेट ये हमेशा इवन नंबर देगा। तो यहाँ पे अगर मैं वन रखता हूँ, यहाँ वन रखता हूँ, तो यहाँ सिक्स क्रिएट करने के लिए मुझे थ्री पुट करना पड़ेगा। तो देखिए आर के मैं कितने कॉम्बिनेशन बना सकता हूँ। यहाँ से ये फर्स्ट वाला है, इसमें आर मैं वन पुट करूँगा, वन पुट करूँगा तो माइनस एक्स आएगा, और यहाँ पे मुझे x की पावर सिक्स क्रिएट करना है तो r को थ्री पुट करना पड़ेगा। तो देखिए वन थ्री वाला कॉम्बिनेशन बनेगा। सेकेंड कॉम्बिनेशन कौन सा बनेगा, वन के बाद में मुझे यहाँ टू नहीं रख सकता, टू रखूंगा तो ये हमेशा इवन ही देने वाला है, टू रखूंगा तो ये हमेशा इवन ही देने वाला है। टू अगर इसको मैं कर देता हूँ तो फिर मुझे यहाँ फाइव चाहिएगी पावर, x की पावर फाइव, तो एक्स स्क्वायर एक्स की पावर क्योंकि फाइव तो बनेगा नहीं, इवन ही बनाएगा, तो फिर मुझे ऑड नंबर पे जाना पड़ेगा इसके, तो यहाँ पे मुझे थ्री पुट करना पड़ेगा। आर की वैल्यू अगर थ्री पुट करेंगे तो x की पावर थ्री आ जाएगा, थ्री आएगा तो यहाँ से x की पावर फोर जनरेट करना पड़ेगा। फोर जनरेट करने के लिए r को मुझे कितना पुट करना पड़ेगा, r को टू पुट करना पड़ेगा। इसके बाद आ जाएंगे हम थर्ड वाले पे। अगर वन थ्री, अगर इसको मैं फाइव पुट करता हूँ, यहाँ फाइव पुट कर देता हूँ, फाइव पुट करूँगा, सेवन करनी है ना, तो यहाँ से थ्री आ गया और टू are की वैल्यू टू पुट किए फोर आ गया, ठीक है। और इसके बाद में अगर इस पर मैं फाइव पुट कर देता हूँ, फाइव पुट कर देता हूँ तो यहाँ पे आएगा हमारे पास में फाइव और टू यहाँ से आएगी, तो आर की वैल्यू वन रखनी पड़ेगी। भाई एक्स की पावर फाइव ये जनरेट करके देगा और ये देगा आपकी आर वन पुट करने से एक्स स्क्वायर देगा, तो अल्टीमेटली हो गया एक्स की पावर सेवन। अब यही ये जी चीज हमने रख दी है और डायरेक्टली कॉफिशिएंट लिख रहे हैं, therefore coefficient of coefficient of x to the power seven equals to, वो हम सीधे सीधे लिख दे रहे हैं, कॉफिशिएंट निकाल दे रहे हैं। आर इस वाले में वन पुट करेंगे, वन पुट करेंगे तो ये देगा माइ six C one, six C one और वन पुट करेंगे ना तो माइनस का बनेगा। और सेकंड वाले में क्या बनेगा, यहाँ थ्री पुट करा जा रहा है, थ्री पुट कर रहे हैं तो ये आएगा six C three, six C three और माइनस एक्स स्क्वायर की पावर थ्री है तो ये भी नेगेटिव ही है, ठीक है। थ्री पुट कर रहे हैं तो यहाँ पे आएगा माइनस वन की पावर, ये भी आएगा थ्री आएगा, ठीक है। तो दोनों नेगेटिव आएंगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। चलिए मैं रख देता हूँ ऐसा, इसको वन रख देता हूँ, इसको थ्री रख देता हूँ और ये एक्स की पावर सेवन का कॉफिशिएंट है, ठीक है। प्लस अब हमने जो सेकंड ये वाला रखा है थ्री और टू वाला, तो यहाँ पहले वाले केस में यहाँ पे थ्री पुट होगा तो सिक्स सी थ्री हो गया, ठीक है। और थ्री पुट होगा तो ये नेगेटिव नंबर बनाएगा, सीधा बस नेगेटिव लिख लो। सेकंड आप इस पे आ जाइए, यहाँ पे हम टू पुट करने वाले हैं, सिक्स सी टू पुट करेंगे और ये वैल्यू जो है यहाँ टू पुट करेंगे तो ये पॉजिटिव बना रहा होगा, तो ये पॉजिटिव बनाएगा। अब आ, आ जाते हैं हम तीसरे पॉइंट पे, जब यहाँ फाइव और वन पुट किया था हमने, फाइव है ना, तो फर्स्ट केस में यहाँ फाइव आएगा, सिक्स सी फाइव आएगा, सिक्स सी फाइव आएगा, दिख रहा है, और फाइव आएगा तो ये वैल्यू बनेगी नेगेटिव, ये वैल्यू नेगेटिव बनेगी। और यहाँ फाइव है और इस वाले में वन है तो सिक्स सी वन आएगा, सिक्स सी वन आएगा और वन पुट किया है, वन पुट किया है तो माइनस एक्स स्क्वायर की पावर वन है ना, तो वो भी नेगेटिव आएगा, तो ये भी नेगेटिव आया है ना। अल्टीमेटली अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लें, ये आ गया सिक्स इंटू और ये नेगेटिव और नेगेटिव पॉजिटिव आ गया, और इसको मैं लिख दूं छः इंटू पाँच इंटू चार, एक दो तीन, जल्दी जल्दी कर रहा हूँ फिर नेक्स्ट स्टेप में देख लेंगे। ये नेगेटिव देगा तो ये छः से छः गया, ये एक्चुअल में बीस आया, ठीक है ना। तो प्लस का यहाँ ये जो देगा नेगेटिव देगा, माइनस का ट्वेंटी ये हो चुका था, ट्वेंटी इंटू Six into five one into two. चलिए अगले स्टेप में कर देंगे इसको। और ये जो है N C R equals to N C N minus R होता है, ये दोनों देंगे आपको पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, और ये six C one six C one है, तो सिक्स सी फाइव को सिक्स सी वन भी लिख सकते हैं, N C R equals to N C N minus R है ना। तो इसको हम लिखेंगे सिक्स इंटू सिक्स, क्या मैं इसको छत्तीस लिख दूँ, है ना, और दोनों नेगेटिव हैं तो अल्टीमेटली ये पॉजिटिव आ जाएंगे। तो अब फाइनली लिख देते हैं आंसर। बस यहाँ थोड़ा सा ध्यान देना होता है। आप देख रहे हो कि मिस्टेक होने वाली जगह कौन सी है, ये वाली, यहाँ पे यहाँ पे मिस्टेक हो जाती है और आप सोच रहे होते हो कि हम हंड्रेड परसेंट राइट कर रहे हैं और उस समय गलती हो रही होती है। तो ये आएगा six into twenty twenty one twenty one twenty, ये नेगेटिव है, और ये आएगा आपका थ्री, ठीक है, पंद्रह पंद्रह इंटू बीस, ठीक है, पंद्रह दूनी तीस, तो ये आएंगे माइनस के तीन सौ और ये आ जाएगा फिर प्लस का छत्तीस, है ना। मैं तो बहुत ध्यान से काम करता हूँ ऐसी जगह पे, मुझे मालूम है कि ये मुझसे मिस्टेक हो सकती है। एक सौ छप्पन आ गई है और तीन सौ है, तो तीन सौ में से एक सौ छप्पन गए, दस में से छः चार एक, और दस में से छः चार एक और वन, और ये नेगेटिव था, ये पॉजिटिव था, तो बनेगा नेगेटिव, तो माइनस वन फोर्टी फोर इसमें आंसर आ रहा है, इसमें फोर्थ ऑप्शन राइट आएगा। आप सिली मिस्टेक कर दो, इसके लिए इन्होंने वन फोर्टी फोर भी दे रखा है, देखिए पॉजिटिव, वो इसीलिए दे रखा है, की होगी डेफिनेटली कुछ बच्चों ने वो वाली मिस्टेक की होगी, क्योंकि यहाँ पे एकदम जैसे इसमें से घटाएंगे नहीं है तो आप वन फोर्टी फोर लिख के सेकंड ऑप्शन मार दोगे, तो वो वो जगह बना के रखते हैं जहाँ की सिली मिस्टेक हो सकती है।